दोस्तों, Krishna classes में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे B.A -4th Sem का जो नोवेल है Pinjar, उसके most important short type questions को देखेंगे। जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है short answer type questions. First question है bring out the silent features of Rashid character. Bring out means दिखाइए, फाइंड आउट करिए, उजागर करिए, या द साइलेंट फीचर्स, साइलेंट विशेषताओं को ऑफ रशीद करेक्टर, रशीद के चरित्र की। Answer देखेंगे, मतलब रशीद से रिलेटेड Question, रशीद के करेक्टर से रिलेटेड Question कैसे भी घुमा फिरा के पूछ देता है। आप इसी Answer को लिख दीजिए, आपको फुल नंबर मिलेंगे, फुल मार्क्स मिलेंगे। Rashid is hero not villain of the novel. Rashid उपन्यास का हीरो है, विलेन नहीं है। Not villain, villain नहीं है, ऑफ the novel, novel का। हीरो मीन्स नायक और विलेन मीन्स खलनायक। नेक्स्ट Question है he is abductor of the heroine. He is abductor, abductor means kidnapper, वही अपहरणकर्ता, ऑफ the heroine, heroine का। वह हीरोइन का अपहरण करता है, किडनैपर है। But falls in love with her, लेकिन वह उससे प्यार करने लगता है, उस, उससे उसे प्यार हो जाता है। He ruins the life of Puro, वह पूरो की लाइफ को बर्बाद कर देता है। बट लेकिन he is ashamed of his cruelty, लेकिन अपनी क्रूएलिटी के लिए बहुत शर्मिंदा है। We sympathises with him, हमें उससे सिंपैथी होती है, दया आती है, उससे सहानुभूति होती है। क्यों होती है? We do not hate this character, हम इस करेक्टर से हेट नहीं कर सकते। आगे देखेंगे, whose moral scruples make him restless, उसका जो मॉरल स्क्रपल्स है, नैतिक संकोच है उसका, मेक हिम उसे बना देता है रेस्टलेस, बेचैन, अशांत बना देता है। उसका नैतिक, जो उसके अंदर नैतिकता थी, वो नैतिक रूप से इतना संकोची हो जाता है जिससे वह क्या बोलते हैं, बेचैन रहता है पूरी ज़िंदगी। पूरे नोवेल में वह अपने आप को माफ़ नहीं कर पाता है कि मैंने एक लड़की की लाइफ को बर्बाद कर दिया, क्योंकि उसने अपने, अपनी मर्जी से नहीं किया था, उसे फोर्स किया गया था बदला लेने के लिए। उसके परिवार वालों ने उससे फोर्स किया था कि अपना बदला ले, अपनी बुआ का बदला ले। बुआ का बदले से मतलब है कि किसी समय पूरो के खानदान वालों ने, मतलब पूरो के चाचा ने रशीद की बुआ का अपहरण किया था और इस तरह से उनके खानदान पर एक धब्बा लगाया था और उसी का बदला लेने के लिए रशीद को फोर्स किया गया था। तो रशीद ने अपने लिए, मतलब अपने सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन के लिए अपहरण नहीं किया था, उसने तो सिर्फ अपने परिवार वालों की खुशी के लिए किया था। ठीक है। He is burdened with grave sense of guilt. He burdened, वह दब जाता है, ग्रेव सेंस ऑफ गिल्ट, अपने गिल्ट के गंभीर सेंस से वह दब जाता है, बोझ से, बर्डन मतलब बोझ लद जाता है, बोझ से दब जाता है। He is dying to lessen the burden of his heart. He is dying, वह मर रहा है, टू द लेसन, उस सबक से, the burden of his heart, अपने उसके हृदय पर जो बोझ है गिल्ट का, उसके सबक से वह मर रहा है। He can not see Puro as a skeleton, वह पूरो को स्केल्टन के रूप में नहीं देख सकता। एज मीन्स के रूप में, स्केल्टन मीन्स अस्थि Pinjar, क्योंकि वह उसके अपहरण के बाद एक अस्थि Pinjar के रूप में हो गई थी। ऐसा लगता था इसमें जान ही नहीं है, बिना जान के ये बॉडी है, डेड बॉडी की तरह पड़ी रहती थी। और अपने परिवार को, अपने पेरेंट्स को, अपने भाई बहनों को, अपने पिछली लाइफ को मिस करती रहती थी। आगे देखेंगे, he destroyed his own peace, उसने अपनी पीस भी, अपनी शांति भी डेस्ट्रॉय कर ली, ख़त्म कर दी, by destroying the life of Puro, life के जीवन को ख़त्म करने के साथ साथ या के द्वारा। मतलब जैसे उसने पूरो की लाइफ को डिस्ट्रॉय किया तो ये मान लीजिए उसके अपने मन की शांति भी डिस्ट्रॉय हो गई कि उसने गलत किया, वो कभी अपने आप को माफ़ नहीं कर पाया। He is in deep agony, agony, वह बहुत गहरे सदमे में है। एगोनी मीन्स दुख, उसे बहुत, डीप मीन्स गहरा, उसे बहुत गहरा दुख होता है। He can not forgive him, वह अपने आप को माफ़ नहीं कर सकता। फॉर his बीस्टली एक्ट, अपने इस बीस्टली एक्ट के लिए। बीस्टली एक्ट से मतलब है, बीस्ट मीन्स वो पशु, पशुजन्य इस कार्य के लिए, एक्ट मीन्स कार्य, पशुजन्य इस कार्य के लिए वो अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर सकता। He loves पूरो, वह पूरो को प्यार करता है, बट लेकिन is unable to restore her life, her dreams, her identity, her pride, her belief in goodness. लेकिन वह असमर्थ हो जाता है रिस्टोर करने में, लेकिन पुनः सही करने में, सही व्यवस्थित करने में, उसके जीवन को, उसके सपने को, उसकी आइडेंटिटी, उसकी पहचान को, उसके अभिमान को, मतलब प्राइड मीन्स अभिमान को, हर बिलीफ, उसके विश्वास को, इन गुडनेस, अच्छाई में रिस्टोर करने में वो असफल हो जाता है। वो कैसे इस सबको उसे पुनः वापस दिलवाए, ठीक है। He is an, he is a, आगे देखेंगे, हाँ देखेंगे, ही इज, उधर देखा था, he is a noble character, वह एक नोबल करेक्टर है। He did an inhuman act, उसने इनह्यूमन एक्ट किया था, अमानवीय कार्य, ह्यूमन मीन्स मानवीय, इनह्यूमन मीन्स अमानवीय, उसने एक अमानवीय कार्य किया था। बिकॉज क्योंकि he was forced by his family, क्योंकि उसे उसके परिवार के द्वारा बाध्य किया गया था, फोर्स्ड मीन्स बाध्य किया गया था, तब उसने ये अमानवीय कार्य किया था जो उसे नहीं करना चाहिए। मतलब क्या नहीं करना चाहिए, पूरों का किडनैप, किसी लड़की की लाइफ बर्बाद नहीं करनी चाहिए, क्योंकि एक लड़की अगर किसी के साथ कोई किडनैप कर ले जाए तो क्या कोई दूसरा व्यक्ति उसे एक्सेप्ट करेगा? नहीं, कोई भी उससे शादी करने के लिए तैयार नहीं होगा। और यही हुआ पूरो के साथ कि पूरो, यहाँ तक कि पूरो के माता पिता ने भी उसको एक्सेप्ट नहीं किया कि ये अब अपवित्र हो गई है, इसको अब कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा, और अगर वो उसको वापस से ले लेगा तो उसकी और बेटियाँ हैं मोहनलाल की, तो उनसे शादी और कोई और बेटियों से शादी नहीं करेगा, तो ये परिवार के लिए एक धब्बा होगा। तो इसलिए रशीद इस प्रकार क्या करता है, इनह्यूमन एक्ट करता है। क्यों करता है? He was forced by his family, उसके परिवार के द्वारा उसे फोर्स किया जाता है। ही मैरिड द गर्ल, वह उस लड़की से शादी करता है। ही हैड एबडक्टेड, जिससे उस, जिसका उसने, जिसका उसने अपहरण किया था, उसी से वो शादी की उसने। ही लव्ड दिस गर्ल, वह उस, इस लड़की से प्यार किया उसने, ट्रूली मीन्स सच्चा या सच्चे सही मायने में, and tried to win her heart, और उसने उसके हृदय को जीतने की कोशिश की। एंड फाइनली, और अंत में, सक्सीडेड, सफल हो गया, इन विनिंग, जीतने में, हर लव, उसका प्यार, एंड रेस्पेक्ट, उसका सम्मान, बाई सेविंग, बचाकर लाजो को, from the clutches of her abductor, उसका जो एबडक्टर था, अपहरण किडनैपर था, उसकी क्लिच से, उसकी पकड़ से लाजो को छुड़ाकर, उसको लाजो के छुड़ाने में पूरो की मदद करके उसने पूरो का प्यार और सम्मान पा लिया था। दिस वे ही लाइटेंड, इस प्रकार ही लाइटेंड, उसने हल्का किया, द बर्डन मीन्स बोझ, ऑफ हिज गिल्ट, अपने गिल्ट का। अल्टीमेटली, अंततः, Puro accepted him and his land, अंत में पूरो ने उसको और उसके लैंड को एक्सेप्ट कर लिया, स्वीकार कर लिया। सेकंड Question है, bring out the salient features of the Puro's character. Bring out का मतलब वही उल्लेख कीजिए, वर्णन कीजिए या दिखाइए, द साइलेंट फीचर्स, साइलेंट विशेषताएं पूरोस करेक्टर। मतलब इसी तरह से नहीं, किसी तरह से भी पूछ सकता है, घुमा के फिरा के, explain the characteristics of the Puro's, कैसे भी पूछ ले, आपको ओवरऑल इसी Answer को लिखना है। Answer देखेंगे। Puro is protagonist of the novel. Puro उपन्यास की प्रोटोगोनिस्ट है, नायक नायिका है। The novel deals with her trauma. Novel, पूरा नोबल उसके ट्रूमा के साथ चलता है। ट्रूमा होता है एक तरह से कह लो गहरा आघात, खिन्नता की सिचुएशन, स्थिति। मतलब जब उसका अपहरण हो जाता है तो उसे बहुत गहरा आघात लगता है, उसकी लाइफ बर्बाद हो जाती है, उसके माता पिता भाई बहन सब छूट जाते हैं। यहाँ तक जिससे रामचंद्र नाम का एक लड़का था जिससे उसकी शादी तय हो जाती है, उसे वह बहुत प्यार करती है, तो वो भी छूट जाता है, उसको भुला नहीं पाती है। तो इस तरह से उसकी लाइफ एक ट्रूमा बन गई और उसके लाइफ के ट्रूमा के साथ ही नोबल क्या करता है, डील्स करता है। The novel delicately brings up the complex role of Puro. Novel delicately, बहुत ही डेलिकेटली, नाजुक रूप से, bring up means bring up करता है, पालन मतलब देखभाल करता है, कॉम्प्लेक्स रोल, कॉम्प्लेक्स रोल को लेता है ऑफ the पूरो, पूरे के, पूरो का, हु इज फेसिंग, जो सामना कर रही है, ऑल द ट्रबल्स, सभी समस्याओं का, इन द वर्ल्ड, संसार में, वह संसार में सभी समस्याओं का सामना कर रही है, उसके रोल को वो कॉम्प्लेक्सली लेता है। शी हैज़ बीन किडनैप्ड, उसका, उसका किडनैप किया जाता है बाई ए मुस्लिम मैन, एक मुस्लिम आदमी के द्वारा। Her family has left her to die, उसके परिवार ने उसे मरने के लिए छोड़ दिया है। Her name has been changed, उसका नाम भी बदल दिया गया है। Her religion has been converted, उसका धर्म भी कन्वर्टेड कर दिया गया, कन्वर्ट कर दिया गया, मतलब हिंदू से वो मुस्लिम मुस्लिम बन गई है और नाम बदल कर उसका क्या रख दिया गया था, हमीदा। जब वो भागती हुई एक दिन रात में अपने मम्मी पापा के पास गई, पेरेंट्स के पास गई, तो उन्होंने जब एक्सेप्ट नहीं किया तो वहीं रशीद पहुँच जाता है। तो रशीद उसे फिर शांत कराता है, प्यार से उसको घर वापस लाता है और तब उसको समझाता है कि पूरो मैंने तुमसे कहा था कि अब कुछ भी नहीं होगा, तुम घर यहीं आराम से खुशी से रहो, तुम्हारे मम्मी पापा भी तुमको नहीं अपनाएँगे। लेकिन फिर उसको लगता है अब कोई चारा नहीं है, तो उसका वो नाम परिवर्तित करता है हमीदा, क्योंकि मुस्लिम आदमी के साथ उस समय ये सिस्टम था कि मुस्लिम आदमी के साथ हिंदू लड़की नहीं रह सकती, तो उसका नाम बदलवा देता है, शादी नहीं कर सकती तो उसका नाम बदलवा देता है हमीदा, और उससे शादी भी करता है।
और धर्म भी उसका परिवर्तित होता है, वो हिंदू से मुस्लिम मुस्लिम बना दी जाती है, उसे इस्लाम धर्म कबूल करना पड़ता है। She has been forced to marry, उसे फोर्स होना पड़ता है, बाध्य होना पड़ता है। हर एबडक्टर, अपने अपहरणकर्ता के साथ ही, किडनैपर के साथ ही उसे शादी करने के लिए बाध्य होना पड़ता है। इन short, संक्षिप्त में कहें, she has been reduced to skeleton, she has been reduced, उसने रिड्यूस कर लिया था अपने आप को, टू ए स्केल्टन, एक स्केल्टन में, एक अस्थि Pinjar में, विद नो सोल, जिसमें कोई आत्मा न हो, इनसाइड हर, उसके अंदर। मतलब उसने अपने आप को ऐसा बना लिया था, एक स्केल्टन बना लिया था कि वह सर इस तरह का शरीर कर लिया था कि वो आत्मा विहीन शरीर है। स्टिल, फिर भी, she strives for happiness of others, she strives, वह संघर्ष करती है, फॉर हैप्पीनेस मीन्स खुशी के लिए, ऑफ अदर्स दूसरों की, दूसरों की खुशी के लिए वह स्ट्राइव करती है। हर करेक्टर, उसका चरित्र, evolves as the story progress, उसका करेक्टर, करेक्टर इवॉल्व्स करता है, उच्च, इवॉल्व्स का मतलब होता है उच्चतर रूप में विकसित कर होना, ठीक है, उच्चतर रूप में मतलब आगे बढ़ना। एज द स्टोरी प्रोग्रेस, जैसे ही स्टोरी प्रोग्रेस करती है। While her stay with Rashid in his house, जब वह रशीद के घर में उसके साथ रुकी हुई थी। While her stay with Rashid in his house, जब वह रशीद के साथ उसके घर में ठहरी हुई थी या रुकी हुई थी। She comes across many women, उसके संपर्क में बहुत सी वुमेन आती हैं। हुज कंडीशंस, जिनकी स्थिति वर वर्स खराब थी, देन हर, उससे भी, उससे भी अधिक खराब थी उनकी स्थिति। शी हेल्प्ड, उसने मदद की, कामों की, तारों की, एंड द इंसेंस गर्ल, एक इंसेंस गर्ल की बहन, जब शी हेयर्ड, उसने सुना, about the tragic condition, tragic conditions of their lives, अब उनके जीवन के बारे में। नेक्स्ट Question है, नेक्स्ट Question है, what is the theme of the novel Pinjar? Novel Pinjar की थीम क्या है? Answer है, the novel Pinjar deals with the sexual exploitation of women. Novel Pinjar है वो वुमेन के सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन, एक्सप्लॉयटेशन होता है शोषण, को डील करता है, मतलब उसमें दिखाया जाता है कैसे सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन होता है। हम आपको समय समय पर उदाहरण देते रहें। क्यों होता है? क्योंकि उस समय मेल डोमिनेट सोसाइटी थी, औरतें आदमी के अधीनस्थ थी, वो आदमी के अगेंस्ट नहीं जा सकती थी। और उस समय हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था, तो हिंदुओं की बहन बेटियों को मुस्लिम उठा के ले जा रहे थे, या जिसकी बहन बेटी जिसको मिल रही थी उसको उठा के ले जा रहा था और उनके साथ सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। और कहेंगे कि जब पूरो की भाभी को एक मुस्लिम किडनैप कर ले जाता है, उसके साथ सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन होता है। तो इस तरह से हम अभी बताएंगे आपको कहाँ कहाँ। The novel Pinjar deals with sexual exploitation of women. तो औरतों का सेक्सुअल शोषण होता है, इस चीज़ को वो डील करता है Pinjar novel. It deals with the pains and pangs. Pains and pangs का मतलब होता है वेदना या पीड़ा। It deals या डील करता है विद मीन्स के साथ, pains and pangs. Pains and pangs मतलब वेदना और पीड़ा के साथ, ऑफ वुमेन मीन्स औरतों की, औरतों औरतों की वेदना और पीड़ा के साथ ये डील करता है। ड्यूरिंग पार्टीशन, पार्टीशन बंटवारे के दौरान। It is a saga of suffering of women. It is a saga of suffering of women. Women की सफरिंग, सफरिंग मीन्स परेशानियां, कष्ट ऑफ वुमेन मीन्स औरतों की, औरतों की जो सफरिंग्स थी, की जो आ, सागा थी, सागा का मतलब स्टोरी, एक लंबी कहानी को, लंबी कहानी है। वुमेन के सफरिंग्स की एक लंबी कहानी है, क्योंकि वुमेन उसमें दो, एक लाजो और पूरो की तो स्टोरी है ही है पूरी, उनके साथ एक्सप्लॉयटेशन किया जाता है और सफरिंग उनके साथ कितनी सफरिंग्स होती हैं, कैसे उनका वो फेस करती हैं। तो it is a saga of suffering of women. The novel deals with the theme of Hindu Muslim clash. It deals, novel deal करता है विद the theme, वर्णन करता है, डील्स मतलब वर्णन करता है, the theme of Hindu Muslim clash, Hindu Muslim clash का भी वर्णन करता है। The it tells of women's abduction, यह वुमेन्स के अपहरण का के बारे में भी बताता है, डिसलोकेशन के बारे में भी बताता है, डिसलोकेशन मतलब विस्थापन के बारे में बताता है, एंड लॉस ऑफ आइडेंटिटी, और उनकी अपनी पहचान खोने के बारे में भी ये नोवेल बताता है कि औरतों का कैसे अपहरण होता था, कैसे उनका विस्थापन कर दिया जाता है और कैसे वो अपनी पहचान खो देती हैं, मजबूर होकर उन्हें अपना सब कुछ खोना पड़ता है। वो मेल डोमिनेट सोसाइटी में वो कैसे जीती हैं। मतलब जैसे आप मान लीजिए पूरो ही को ले लो, पूरो का कैसे अपहरण होता है और कैसे अबडक्टर के साथ उसे शादी करनी पड़ती है और कैसे उसका डिसलोकेशन कर दिया, मतलब कहाँ रह रही थी एक खुशहाल परिवार में और कहाँ एक अस्थि Pinjar की तरह एक शाकर नामक विलेज में वो रहती है, उसके अपने ही किडनैपर के साथ, रशीद के साथ, या उसका हस्बैंड मान लीजिए अंत में उससे शादी होती है और कैसे अपनी पहचान खो देती है और कैसे हिंदू से मुस्लिम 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 बन जाती है। ठीक है? It tells of the it tells या बताता है ऑफ द डेवास्टेशन. डेवास्टेशन होता है, डेवास्टेशन का मतलब होता है सर्वनाश या एक तरह से तबाही ऑफ पीपल मीन्स लोगों की ड्यू टू पार्टीशन। पार्टीशन के दौरान जो लोगों की तबाही मची थी, सर्वनाश हुआ था, उसके बारे में बताता है। रिलीजियस इंटॉलरेंस, धार्मिक रूप से जो टॉलरेट इंटॉलरेंस असहनीयता थी, is also the focus on the novel. Is means है, ऑल्सो मीन्स भी, फोकस मीन्स केंद्र ऑफ द नोवेल, नोवेल का मतलब किस तरह से रिलीजियस इंटॉलरेंस हो रहा था उस समय, वह उस नोवेल, वह जो रिलीजियस इंटॉलरेंस था वह भी इस नोवेल का फोकस है। क्रुएलिटी ऑफ मैन, लोगों की निर्दयता, टुवार्ड्स वुमेन, औरतों के प्रति, द नेग्लिजेंस ऑफ वुमेन, औरतों की उपेक्षा, in male dominate society, male पुरुष प्रधान समाज में, the vacillation between love and hatred. Vacillation का मतलब होता है अस्थिरता, बिटवीन लव एंड हेटर, प्यार और नफरत के बीच में जो अस्थिरता है उसका, उसके बारे में भी ये बताता है। सेंस ऑफ गिल्ट, गिल्ट के बारे में भी, सेंस ऑफ गिल्ट किस तरह से लोग, जिस तरह से रशीद था अपने गिल्ट का सेंस वो कैसे फील करता है। The transformation from denial acceptation, transformation मतलब स्थानांतरण या रूपांतरण, फ्रॉम डेनियल, डेनियल मीन्स नकारना या अस्वीकार करना, एक्सेप्टेशन मीन्स स्वीकृति, स्वीकृति को कैसे नकारना। The ultimate triumph of goodness, और अंततः ट्रिम्फ मीन्स अल्टीमेट अंततः, ट्रिम्फ मीन्स जीत, ऑफ गुडनेस मीन्स अच्छाई की, are the interest of the novel, are means है इंटरेस्ट ऑफ द नोवेल इस नोवेल के। नेक्स्ट Question है, नेक्स्ट Question है throw light on the aptness of the title Pinjar. Throw light प्रकाश डालिए, ऑन द एप्टनेस मीन्स कहेंगे उपयुक्तता पर, ऑफ द टाइटल जो टाइटल दिया है Amrita Pritam ने Pinjar, नोवेल को जो टाइटल दिया है Pinjar Amrita Pritam ने, उस पर प्रकाश डालिए। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट Question है, ठीक है, और ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट Question है, ये पूछे जाएंगे दोनों Question, या तो very short में या short में।
देखेंगे इसको भी। ये हो गया throw light on the aptness of the title Pinjar. Answer देखेंगे इसका। Pinjar is a Punjabi word which means skeleton. Pinjar एक पंजाबी शब्द है, which means जिसका अर्थ है स्केल्टन। स्केल्टन मतलब पंजाबी भाषा में इसको पिंजर को क्या कहेंगे, स्केल्टन कहेंगे, और जिसका अर्थ है, सॉरी क्या बोल रहे हैं, पिंजर जो क्या है एक पंजाबी शब्द है और जिसका अर्थ है स्केल्टन। ठीक है, स्केल्टन का मतलब अस्थि पंजर, कंकाल। Amrita Pritam very aptly chooses, Amrita Pritam बहुत ही एप्टली, एप्टली का मतलब उपयुक्त रूप से, चूजेस मीन्स चुनती हैं, दिस टाइटल, इस टाइटल को, for her heart wrenching story, heart को एकदम झकझोर देने वाली इस स्टोरी के लिए जो ये टाइटल चुनती हैं तो बहुत ही एप्टली चुनती हैं। Puro is reduced to a skeleton after her abduction. Puro अपने आप को क्या कर लेती है, रिड्यूस्ड कर लेती है, मतलब स्केल्टन बना लेती है, आफ्टर हर एबडक्शन, अपने अपहरण के बाद। She is not a living being, वह सजीव नहीं है, मतलब जी नहीं रही है, लिविंग बीइंग में सजीव नहीं है, but live live dead body, मतलब जीवित डेड बॉडी है, मतलब वो जी नहीं रही है, वह जीवित डेड बॉडी है, मतलब जिंदा लाश है, मतलब स्केल्टन बन जाती है, अस्थि पंजर बन जाती है, कोई इंटरेस्ट नहीं है लाइफ में, मतलब वो हमेशा अपने माता पिता, भाई, त्रिलोक, बहन, अपनी खुशहाल, अपना प्रेमी जो रामचंद्र था जिससे उसकी शादी तय हो गई थी, उस सबको वो मिस करती है। लेकिन धीरे धीरे करके इन सबसे उभर जाती है। जब हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा होता है तो उसमें लाजो खो जाती है। लाजो को जब मुसल मुस्लिम एक किडनैप कर ले जाता है तब वहाँ पर रशीद उसकी बहुत मदद करता है उसको ढूँढने में, तब जा कर के उसे रशीद से प्रेम होता है। आगे देखेंगे, she has no interest, she has वह रखती है, नो इंटरेस्ट कोई इंटरेस्ट, कोई भी आनंद, इन हर इन हर लाइफ अपने जीवन में। शी इज़ नॉट लिविंग, वह सजीव नहीं है, बट ड्रैगिंग हर लाइफ, लेकिन वो क्या कर रही है, अपनी लाइफ को ड्रैगिंग कर रही है, मतलब बेबस रूप से उसको जी रही है। She has lost her dreams, उसने अपना सपना खो दिया है।
हर होप्स अपनी उम्मीद खो दी है, हर लव अपना प्रेम खो दिया है, हर फैमिली अपना परिवार खो दिया है, हर आइडेंटिटी अपनी पहचान खो दी है, हर रिलीजन अपना धर्म खो दिया है, हर लैंड अपनी ज़मीन खो दी है, हर प्राइड अपना अभिमान खो दिया है, हर इनोसेंस अपनी इनोसेंस भी खो दी है। अज्ञानता मतलब कहेंगे एक नाजुकता, हर हैप्पीनेस अपनी खुशी खो दी है, हर होल बीइंग उसने अपना सब कुछ खो दिया है। शी is just skeleton, वह बिल्कुल स्केल्टन की तरह हो गई है, अस्थि Pinjar बन गई है। Rashid did wrong to Puro, Rashid ने पूरो के साथ गलत किया। And his sense of guilt, अपने गिल्ट का जो सेंस है, गिल्ट का जो वजन है, reduced him to a skeleton, मतलब गिल्ट का उस his sense of guilt reduced him to a skeleton, उसके जो गिल्ट का जो सेंस है उसे क्या बना देता है, स्केल्टन बना देता है, अस्थि Pinjar बना देता है। His moral scruples, उसका जो नैतिक संकोच है, मेक हिम, मेक मीन्स बनाता है, हिम मीन्स उसको, रेस्टलेस मीन्स बेचैन बना देता है। He can not bear life, वह जीवन को बर्दाश्त नहीं कर पाता, विद his guilt, अपने इस दोष के साथ, इस गिल्ट के साथ वो अपने जीवन को बर्दाश्त नहीं कर पाता है। ही रशीद के लिए आ रहा है, ठीक है। नाउ अब ही आगे देखेंगे, हाँ, now he is only a skeleton without any interest in life. Skeleton now अब, ही इज ओनली वह केवल है, स्केल्टन एक अस्थि Pinjar, विदाउट एनी इंटरेस्ट बिना किसी इंटरेस्ट की, इन लाइफ मीन्स जीवन में, जीवन में बिना किसी इंटरेस्ट के वह एक स्केल्टन है। Lajo the wife of Puro's brother, Lajo जो वाइफ पूरो की वाइफ, पूरोज ब्रदर, ठीक है, वाइफ ऑफ पूरोज ब्रदर, पूरो का जो भाई था उसकी जो वाइफ थी लाजो, इज ऑल्सो स्केल्टन, वह भी एक स्केल्टन बन जाती है, मतलब अस्थि Pinjar बन जाती, बन जाती है। She is spending a meaningless and loveless life with her husband. She is spending, वह जी रही है, ए मीनिंगलेस अर्थहीन, लवनेस लवलेस प्यारहीन लाइफ विद हर हस्बैंड अपने पति के साथ। She exist nowhere in this relationship. She exist वह अस्तित्व बनाती है, नाउ नाउ एयर यहीं कहीं मतलब कैसे भी, इन दिस रिलेशन इस रिलेशन में। लाजो जो थी the wife of Puro's brother, Puro की जो भाई था ना त्रिलोक, उसके साथ रामचंद्र की बहन लाजो की शादी हुई थी। तो लाजो भी कहीं ना कहीं एक स्केल्टन बन के रह जाती है। वो कैसे रह जाती है? क्योंकि जो उसका भाई था ना त्रिलोक, हमेशा अपनी बहन की यादों में खोया रहता था, उसे ढूँढने की कोशिश करता था, उसे अपनी लाइफ में कोई इंटरेस्ट नहीं था, बेचारा बहुत परेशान रहता। तो उसकी पत्नी जो थी लाजो, वो भी एक स्केल्टन बन के रह गई। वो क्या कर सकती जब उसका पति में ही कोई इंटरेस्ट नहीं है। और उधर उधर जो जब ये लाजो उसको मुस्लिम उठा ले जाता है, तब भी ये एक स्केल्टन बन जाती है। वो भी कहीं ना कहीं एक मीनिंगलेस और लवलेस, मतलब जब उसकी शादी हो गई तब भी वो मीनिंगलेस और लवलेस लाइफ जी रही थी अपने हस्बैंड के साथ, मतलब त्रिलोक के साथ, ठीक है। लेकिन जब वो उसको एबडक्टर उठा ले जाता है, मतलब एक अपहरणकर्ता ले जाता है, एक मुस्लिम उठा ले जाता है, तब भी एक स्केल्टन की लाइफ वो जी रही थी। तो इस तरह से ये बहुत सोच समझ कर Amrita Pritam ने इसका नाम Pinjar रखा है। शी इज़ ऑल्सो एबडक्टेड, उसका भी एबडक्टेड हो जाता है, अपहरण हो जाता है बाई ए मैन, एक आदमी के द्वारा। And is forced to live, और उसे बाध्य किया जाता है टू लिव, रहने के लिए, विद हर एबडक्टर, उस अपने किडनैपर के साथ, लाइक पूरो, पूरो की तरह। Novel deals with the trauma of women, novels women की जो ट्रूमा है, आघाती लाइफ है, कहेंगे कि एक गहरे आघात के का वर्णन करता है। हु आर नॉट लिविंग, जो लिविंग नहीं है, लिविंग बीइंग नहीं है, जो जीवित जी नहीं रही हैं, बट ओनली ए स्केल्टन, एक अस्थि पंजर बनकर रह गई हैं, जीवित होते हुए भी, ऐसे कह लीजिए जीवित होते हुए भी वो एक अस्थि पंजर बन के रह गई हैं। इसलिए Amrita Pritam ने इस नोवेल का नाम वो Pinjar रखा है, ठीक है। इस तरह से ही हमारे short क्वेश्चंस क्लियर हो जाते हैं। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।